जय शिव शंकर मित्रों, मैं आप सभी का हरीश पांडे कल 9 अगस्त 2022 का मकर राशिफल लेकर के उपस्थित हूँ, काफ़ी लंबे समय की गैपिंग के बाद। मित्रों, मैं बतलाऊंगा कि 9 अगस्त 2022 का दिन आप makar rashi वालों के लिए कैसा रहने वाला है। वीडियो को शुरू करने से पहले एक आवश्यक सूचना कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो चलिए makar rashi वाले भाई बहनों, शुरू करते हैं 9 अगस्त 2022 का राशिफल। तो आज 9 अगस्त 2022 को राशि से चंद्रमा की जो स्थिति है वो बारहवें घर में है और मित्रों, बारहवें घर का चंद्रमा शुभ नहीं माना जाता है। बारहवें घर का चंद्रमा डिप्रेशन देता है। बारहवें घर का चंद्रमा मन की अशांति, बेचैनी, मन की गिरावट देता है और बारहवें घर का चंद्रमा अपमानित भी करवाता है। तो मित्रों, आज के दिन आपका मन थोड़ा डिप्रेस रहेगा। आपके द्वारा कोई ऐसी हरकत हो सकती है या आपके आसपास के लोगों के द्वारा कोई ऐसी हरकत हो सकती है जिससे कि आप झुंझला करके डिप्रेशन में चले जाएं। बारहवें घर में जब चंद्रमा होता है तो क्या होता है, जैसा कि मैंने पहले भी कई बार बताया है कि व्यक्ति कई बार अतीत की घटी हुई बुरी घटनाओं को याद कर करके अचानक से डिप्रेशन में जाना शुरू हो जाता है। तो यहाँ आपको खुद को, स्वयं को संभालना है, क्योंकि बारहवें घर में जब चंद्रमा होता है तो मानसिक बल कमज़ोर हो जाता है, आपका आत्मविश्वास कमज़ोर पड़ जाता है और ऐसी स्थिति में आप किसी भी नेगेटिव घटना के शिकार बड़े ही आसानी से हो जाते हैं, आप उस पर विजय प्राप्त नहीं कर पाते हैं। आज आपको अपने आसपास की सोसाइटी या आप कहीं अगर जा रहे हो बाहर, चाहे घर का सामान लेने जा रहे हो या किसी से मिलने जा रहे हो या किसी छोटी-मोटी यात्रा पर जा रहे हो, तो ऐसे पीरियड में आपको खुद के ऊपर ख़ासतौर पर अपनी वाणी पर कंट्रोल रखना है, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि आपके न चाहने के बावजूद आपसे अनजाने में कोई ऐसी हरकत हो जाए जो आसपास के किसी व्यक्ति को बुरी लग जाए और फिर वहाँ पर माहौल ख़राब हो जाए, आपकी बदनामी हो जाए या फिर आपकी बेइज्जती हो जाए। मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत बड़ा कोई बखेड़ा, प्राणघातक बखेड़ा हो सकता है, लेकिन फिर भी संभलने की आवश्यकता है। विद्यार्थियों का मन भी आज थोड़ा विचलित रह सकता है पढ़ाई लिखाई को लेकर के। व्यापारी गण हों या बिजनेसमैन, अगर व्यापारी गण हैं या फिर जॉब करने वाले हैं, ऐसे लोग भी आज थोड़ा सा मानसिक अशांति का अनुभव कर सकते हैं। व्यापार धंधे में थोड़ी सी दिक्कत का अनुभव कर सकते हैं। लव लाइफ की बात करें तो लव लाइफ का भी संतुलन आज थोड़ा सा असंतुलित रहेगा। ऐसी स्थिति में आप आज सोमवार के दिन भगवान शिव के मंदिर जाएं और भगवान शिव का अभिषेक करें और अभिषेक करके भगवान शिव के शिवलिंग का जो शीर्ष भाग होता है ऊपर वाला, उस पर बेलपत्र अर्पित करें, ठीक है। और उस बेलपत्र को अपने साथ घर लेते आएँ और उसे अपनी पॉकेट में रखें और दिन भर रखे रहें। इससे आपकी ऊर्जा का स्तर काफ़ी सकारात्मक होगा और आपको आपके चंद्रमा का सपोर्ट मिलेगा। आज का शुभ रंग है लाल और शुभ अंक है एक। तो मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। कमेंट बॉक्स में जय शिव शंकर जरूर लिखें और यदि आपकी कोई समस्या है तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. तो चलता हूँ मित्रों, आज्ञा दीजिए। जय शिव शंकर।